ऐसी व्यवस्था बना दो, पांच साल तो सरकार रहेगी इनकी, ऐसी व्यवस्था बना दो, कि हर दो तीन महीने में कहीं चुनाव करा दो, और आप देखो कि सरकार बीजल, पेट्रोल, बीजली, कोई भाव बनने नहीं देगा। पधान मंत्री योरप में कह रहे थे कि हम दुनिया का पेट भरेंगे, जहों का निर्याद करेंगे, और कुछी दिन में आपने निर्याद पर प्रतिबन लगा दो, पहले श्रत धांजिली दूंगा मानने सुश्मा सुराज जी को, और इसमें कोई शक नहीं है, मुझे याद ह मैं लोकसबा में उनकी भाषन को मैंने सुना, जिस तरीके से जमीन से जुड़ी बात, एक ग्रहनी का दर्द, घर ग्रहस्ती की बात, मद्यमबर्ग और गरीब के दर्द को पीड़ा को वो ब्यान करती थी, बेखुबी तेर किसी, तो उनसे प्रेणा लेते हुए, आज वो महंगाई के दर पे सबी सदसों ने बात रखी, लेकिन जो मूल बात यहां सदन में हुई है, उसे मैं कुछ अलग राय रखता हूँ, हम महंगाई की बात करते हैं, तुरंत आलू प्यास टिमाटर पे आ जाते हैं, हमने क्या सिमेंट, सरिया, इट की बात की, ट्रेक्टर के भाव की बात की, पंपसेट के भाव कैसे बढ़ गे उनकी बात की, क्या किसान के लागत के हम चर्चा कर पा रहे हैं, मैं आखडे दूँगा, एप्रेल से जून दोजार बीस, ये जो तीन महीने हैं, अगर उसमें CPI, फूड एंफलेशन आट परसेंट रहा, जो काफी होता मैं मान रहा हूं, उसी समय में आपका WPI, Farm Input Inflation, 27.4%, और यहां मैं lived experience बताना चाहता हूं, अगर आखड़ा गलत हो, बहुत सदस यहां ऐसे हैं, जो खेती करते हैं, जानते हैं, बता देंगे, 2014 में अगर एक एकड़ के गेहूं के खेत पे ट्रैक्टर से आप जुताई करते हैं, आपके औसतन तीन हजार रुपे खर्च हो रहे थे, आज आट साल बाद चोवन सो रुपे खर्च होते हैं, एक एकड़ के धान की खेती आप करते हैं, तीन सो रुपे का बीज आ जा जात करें, ठीक है, टॉप है, आपने स्कीम बनाई, 2018 में 500 करोड दिये, सवाल बनता है, कि उस संसादन का क्या प्रियोग हुआ, क्या हमने खाद प्रसंसकरन के इंड़स्ट्री को फूड प्रसेसिंग को बढ़ावा दिया है, क्या यह सच्चाई नहीं है, क्या आप टॉमेटो स शुरू होता है, टमाटर के प्रसेसिंग पे आप 12% GST वसूलना चाहते हो, क्या यह सच्चाई नहीं है, कि पोटेटो को प्रसेस करने के लिए, अगर आप चिप्स बनाएंगे, नमकीन बनाएंगे, तो उस पे भी आप 12% GST वसूलना चाहते हो, यह भी एक कारण है, कि जो फूड इंफलेचन है, वो बे काबू हो रहा है, मैं आगरे करूंगा, वितमंत्री को मैं सुझाद देना चाहता हूँ, कि अगर आप CPI में जो वेटेज है फूड का, अगर आप उसे घटा देंगे, तो यह जो चर्चाएं बेवजा होती हैं, आप भी दवाव कम होगा, आ हमार रहा 46% है, इसलिए दूद का भाव एक रुपे बढ़ जाएगा, तो तरही तरही मत जाएगी, आप पे भी दवाव बन जाएगा, और फिर आप व्यभारिक फैसले नहीं ले पाती हो, हमने देखा है, दुनिया ने देखा है, कॉमर्स मिनिस्ट्री डेलेगेशन तयार कर रहा था, एक्षेनल अफेर मिनिस्ट्री पी एम को बरीफ कर रहे थे, प्रधान मंत्री योरप में कह रहे थे, हम दुनिया का पेट भरेंगे, जहूं का निर्यात करेंगे, और कुछी दिन में आपने निर्यात प्रतिबन लगा दिए, ऐसे फैसले ना हो, इसलिए मेरी म कर रहा हूं, मेरी साहनबूती है वितमंत्री जी के साथ, क्योंकि जब से वो आई है, वो मजबूर होके क्रैसिस मैनेजमेंट मोड में उन्होंने काम किया है, लेकिन हमें सेनारियो प्लैनिंग करने चाहिए, भविश्य की प्लैनिंग योजना हमें बनानी होगी, मैं उनके साथ बैठक लिए है, क्या आप उनके साथ बैठक लेंगी, उसका जवाब मैं आपको उत्तर में जानना चाहूं, और अंत्ता जो आम आदमी कहता है, उसके पास सारी चीजों का समधान है, मैं बताना चाहता हूं कि एक आम आदमी ने मुझे कहा, क्या समधान देजी मैंने पूचा क्या समधान है, उसने का सरल है, ऐसी व्यवस्था बना दो, पांच साल तो सरकार रहेगी इनकी, ऐसी व्यवस्था बना दो, कि हर दो तीन महीने में कहीं चुनाव करा दो, और आप देखो कि सरकार, बीजल, पेट्रोल, बीजली, कोई भाब बढ़ने नहीं राइट, हम जाएट, हम एट बना दो, इन्टों ने कोई राजनिती किया नहीं, जाओ दिया, आप उसको स्विकार करेंगा, ना करेंगा, अलग बात है, ऐसी चेचा ऐसी होना जिए सचोज में झाल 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 झाल